तो दोस्तो आज 13 बार्च 2024 बजार में आज बंपर गिरावट देखने को मिला जहां पे निफ्टी फिप्टी क्लोजिंग दिया 21,997 पॉइंट पे कडिव 1.51 परसंट गिरावट के साथ मतब ये दुग दर्ध काहे खतम नहीं होता मार्केट से मतब लगातार गिरावट होता ही जा रहा है और पोर्टफिलो तो उसके उपर दुग नहीं रफ्तार से गिरावट हो रहा है ना तो दोस्तों बात करेंगी इस वीडियो पे share market से related बहुत सारे important updates है आज पूरे दिन का latest जितने भी update है आपके साथ में share करूँगा साथ में global market का हाल चाल FSDS का data और most important part कल market prediction तो request करूँगा आप सभी को please वीडियो को बिना skip के पूरान तक जरूर देखना और specially आखरी जो तीन मिनिट वो miss मत करना because उसी तीन मिनिट पे हम market को analysis करेंगे कि कल बजार किस तरह move कर सकता है तो सबसे पहले हम बात करेंगे market analyst द्वारा क्या statement दिया आए देख लेते हैं तो इस topic को cover किया HDFC securities द्वारा analyst ने इनके according आज जिस लेबल के उपर बजार closing दिया अगर यहां से गिरावट आगे होता है तो नीचे लगबक 21,860 पॉइंट के आसपास support मिल सकता है उसके साहँ साथ देखे इसको cover किया उसके बाद angel one द्वारा एक और analyst ने इनके according भी सेम चीस मेंशन किया कि ऊपर की तरव हमने देखा strong resistance मेंशन किया मतब लास्टे जैसे कि हमने देखा 22,200 के आसपास नीचे की तरव बात करी किसार 800 इनके तरव एक अच्छा support level बन सकता है इस टपिक को cover किया दूसरे एक और वेपसेट इनके according देखे निफ्टी फ़र्म लार्ज बेरिश कंडल 21,860 क्रूशल फॉर्दर शाप करेक्शन तो इस कूपर अगर मार्केट में और करेक्शन हो गया तो लगबग 21,800 तक गिर सकता है यह क्रूशल रवेल है उसके साथ साथ कुछ इंपोर्टेंट रजिस्टेंस और सबोर्ट मेंशन किया नीची की तरफ इमेडियेट 21,800 तो लेकिए 21,700 और उपर की तरफ रेजिस्टेंस मेंशन किया 22,200 से लेकिए 22,300 उसके बाद दोस्तों देखी एक और एनलिस्ट ने अपने इसी सिच्वेशन पे मालूम पढ़ जाएगा कि कौन अस्रली खिलारी है क्योंकि जायता लोग इस टाम पे फ्रस्टेट होके सेल करके निकलेगा जो लोग पेशन्स रखेगा काम एंड कूल रहेगा उनके पास सी 200 पैसा आगा नियर फ्यूचर में फ्यूचर में सिदी सी गिरावर्ट हुआ खास करके मिट कैप स्मॉल कैप सेक्टर में सीदा सीदा तेरा लाख करोड इमेजिन कीजिए तेरा लाख करोड ठीक है धूओं की तरह गायब हो गया उसके बाद देख लिए यहाँ पे कुछ बाहर की फंड कंपनी की तरब से कुछ ऐसा स्टेटमेंट की इकनोमिक उपर की इंडिया इमार्च एस प्रेफर्ट इंवेस्टमेंट डेस्टिनेशन फॉर स्वीडिस बिजनेस यह बहुत इंपॉर्टन स्टेटमेंट है जहां पर देखिए आज की रेट में हमारे सेवी की तरब से यह बोला जा रहा है कि यहां पर बबल है यह है वही अगर हम बात करें बाहर की जो इंवेस्टर्स है या बाहर की जो बड़े इंवेस्टमेंट फंड कंपनी है लगातार इंडिया को प्रेफर कर रहा है इंडिया एक सॉलिट इंवेस्टमेंट डेस्टिनेशन जहां पर दूसरे बड़े-बड़े इकनोमी इसमेंट का न्यूस है आर्बियाई आस्क फेडरल बैंक साउथ इंडियन बैंक तो यह दोस्तों दो बैंक की शेर में कल गिरावट होने का मोस्ट अब दा चांस है क्यूं क्यूंकि तुस्टॉप न्यू को ब्रैंडेट क्रेडिट कर्ट इस्वेंस तो दोस्तों यहां पे ए मतब सेंट्रल बैंक ने का फेडरल बैंक और साउथ इंडियन बैंक यह दोनों ही लिस्टेट बैंक है और आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा यह दोनों बैंक की शेर को वर कल नजर रखिए मोस्ट अब दा चांस गिरावट होने का यह है और उसके बाद देखिया आज की मोदी जी की तरब से एक और इंपॉर्टेंट अपडेट मोदी जी ले फांडेशन स्टोर्ण ऑफ फ्री सेमी कंडेक्टर प्रोजेक्ट वर्थ 1.25 लाक करोड जीहां दोस्ते बहुत अच्छी अपडेट है कि आज की रिपने फाइनल इंडिया के अंदर जो सेमी प्लांड की बात चल रहा था लास्ट कुछ सालों से उसके बात जैसे कि आपको मालूम होगा कि सेवी चीफ की तरब से क्या स्टेट्मेंट आया था बेसिकली स्टेट्मेंट में यह कहां गया था कि मेट कैप और स्मॉल कैप सेक्टर में बबल बना हुआ है तो इसको देख इन्होंने कोई बबल नहीं है साथ में इन्होंने कुछ अपना स्टेट्मेंट में यह भी का मैं आपको थोड़ा सा परके सुना तो इनका जो आर्टिकल्स आया है एक्चुली यह देखे इट स्टिल फ्रोथ लिटल बबली बट नौट आउट आउट अफ कंट्रोल इनके स्टेट्मेंट को और पूरा एकड़ी नहीं किया एक्चुली देखे इट इस टिल फ्रोथ लिटल बबली बट आउट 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 अफ कंट्रोल आस लोग एस वी कीप वच्वी कैन सस्टेंड कैपिटल फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टन स्टेट्मेंट मैं यह होना भ कितना बढ़िया परफॉर्म किया देखे इस मार्केट भी पॉजिटिव में चल रहाए शुरुआ दिवा पॉजिटिव में अभी चल रहा है 0.39% उपर डॉजोंस की बात करें वहीं अगर हम बात करें नास्टाक कॉम्पोजिट यहां पर थोड़ा बाद करेक्शन 0.37% का का सबस्क्राइब फिलाल बट एट अट ते सेम टाइम दोस्तों ब्रेन कूट की प्राइस का आफिया तक स्पाइक किया सिर्फ कुछ घंटों के अंदर दो परसंट का सबस्क्राइक कर जाना बहुत बढ़ी बात है उसके बात बात करेंगे देखिए इंडिया मार्किट की क सब्सक्राइब आइसे बैंक की एडियर वर्शन पे 0.65 परसंट की ड्रॉप हुआ गिफ निप्टी की बात करा चाहिए आपके सरने शेर करो गिफ निप्टी का रात की 10 बच के 25 मिट का एक दम लेटेस्ट अबडेट और अभी गिफ निप्टी चल लाए बाइस हजार 14 प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक करना और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना दोस्तों इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो रोज पाने के लिए बिकॉस इस टाइप की वीडियो में मैं आपको अक्सर पूरे दिन का अप्डेट देता हूं सा परचेसिंग देखने को बिला इस्राइल और हमास के बीच में कोई लेटेस्ट निउस नहीं और आज इस्राइली टॉप इंडेक्स की बात करें अल्मोस्ट फ्लैट में क्लोजिंग बहुत जादा कोई गिरावट या यहां पर करेक्शन देखने को नहीं मिला तो दोस्तों निउस तो आपने कवर कर लिए आप बात करेंगे कल मार्केट प्रेडिक्शन तो चलिए मैं आपको सीधा टेखनिकल चार परन को लेके चलता हूं यहां पर आप कीप करेंगे चीज़ बीच पीच पे तो आपको सीखने को कुछ नहीं मिलेगा हाँ कुछ सीखने को नहीं मिलेगा इंटिमेटल्य के बात करेंद जिस लेबल पर क्लोजिंग दिया वह काफी क्रूशल लेबल है उसके साहाँ साह नीची की तरफ जैसे आप द पर एक तो जो स्ट्रॉंग यहां पर सपोर्ट डेवल ब्लू कलर का लाइन वह ब्रेक किया यानि और नीचे आके क्लोजिंग दिया ठीक फिप्टी डेस की जो यह में है उसके जस्ट ऊपर जैसे कि आप देख सकते स्क्रीन के उपर तो कल के लिए सबसे पहला सपोर्ट लेव की उपर ओपन हो दूसरा हो सकते की 22,000 की नीचे ओपन हो तो दोनों केस में अलग-अलग सपोर्ट अलग-अलग रेजिस्टेंस बनेगा सबसे पहले देखिए अगर 22,000 की उपर ओपन होता है तो उसकेस में आज मतब आज मतब 13 तारीक को इंटरे लो जहां पे टच्च किय वहां पे अच्छा सपोर्ट बनेगा इनकेस अगर कल 22,000 की नीचे ओपन होता है सब्सक्राइब पकलीजी की सब्सक्राइब हो चुका है कि कहां पे सपोर्ट है कहां पे रेजिस्टेंस है इसको मैं आपको थोड़ा और ब्रेक करके समझाता हूं जैसे कि आप आप देख सक 21,800 के आसपास लगाता दो बार यहां पे 200 सपोर्ट मिलाता और जिसके चलते आज भी आपको बोलूँगा अगर नीचे की दरव और गिरावट होता है तो लगबग यह जो हंडर्ड डेस की यह में आप देख सकतो फोर आर्स की चार्ट पर यानि 21,000 सारे 800 के आसपास यहां थोड़ा बहुत वलेटल भी होने का चांस है बढ़ हागर तेजी हो गया तो अच्छी बात है ठीक अगर 22,000 के उपर सस्टेन कर गया तो उसके इसमें उपर मूफ कर सकता अगर सस्टेन नहीं कर पाया तो फिर से नीची की दरव गिरावाट होगा तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर बैंक निफ्टी का भी रोल कल बहुत क्रूशल रहेगा विकाज बैंक निफ्टी भी यहाँ पर आज की रेट पर से इंपॉर्टन लेवल ब्रेक किया और नीचे आके क्लोजिंग तो कल देखिए बैंक निफ्टी से इंपर जाने की कोशिश करेगा है ना इसको अगर सस्टेन कर गया उसकेस में मार्कोट को भी पॉसिपिलिटी है उपर की दर लेके जाना तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे पॉइंट हाइलाइट किया तो सबसे इंपॉर्टन एक बर मैं आपको अधाके रखना चाता हूं कि 22,000 का लेवल कल काफी क्रूशल है तो 22, अगर निफ्टी टिक गया तो उसकेस में थोड़ा उपर मूव हो सकता है अगर यहाँ पर रेजिस्ट्रेंस मिला तो थोड़ा नीचे के मूव हो सकता है यह दोस्तों मैं आपको क्लेरली मेंशन कर दिया बाग ही आपका कोई क्वाइड इस वीडियो को वाइंड आप करता ह मिलता नेक्स वीडियो पर तब तक के लिए टेक क्यार बाबाई जय हिंद